अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं HamzaWasim PSX analysis से। अगर आज की मार्केट की बात की जाए तो आज की मार्केट तकरीबन छः सौ तिहत्तर पॉइंट के साथ इंडेक्स चालीस हज़ार चार सौ बीस की सतह पे बंद रही। वॉल्यूम्स को देखा जाए तो वॉल्यूम्स आउटस्टैंडिंग लगे। Kse 100 Index में 203 मिलियन का काम हुआ, जो कि डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छे वॉल्यूम्स है और काफ़ी टाइम बाद हमने ये वॉल्यूम्स देखे हैं। स्पेशली अगस्त में ये वॉल्यूम्स हम लोग को लगते हुए दिखाई दिए थे और आज हमें ये लगे आ, देखने को मिले हैं ये वॉल्यूम्स। ऑल्दो छोटे शेयर्स में भी काम हुआ, जैसे आ, इसके अंदर एक बिग कंट्रीब्यूशन जो है वो आपका आ, के के इलेक्ट्रिक के स्टॉक का है, जिसके अंदर तकरीबन सेवेंटी मिलियन का काम हुआ। फिर बाकी कुछ बड़े और कुछ छोटे स्टॉक्स आ जाते हैं, लेकिन ओवरऑल ऑल इन ऑल बहुत अच्छा काम हुआ। इंडेक्स में देखें तो आखिरी दिन साल का इंडेक्स के लिए था, आ, तो आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस रही। कल भी बताया गया था कि साल का जो आखिरी दिन होता है इंडेक्स में यूजुअली हम बुलिशनेस देखते हैं। मारूबोजू कैंडल के हवाले से कल बताया गया था कि वो भी आपको पॉजिटिविटी शो कर रही है। आप आपको बताया भी क्या था कि स्ट्रेटेजी ये कि मार्केट आपकी हाई साइड पे जा सकती है, आपने हाई साइड पे प्रॉफिट भी बुक करना और डिप पे वंस अगेन माल खरीद सकते हैं। और हमने देखा कि थ्रू आउट द सेशन हमने आप स्टॉक शिफ्टिंग काफ़ी देखी, मतलब कि शुरू में अगर आपका ऑयल सेक्टर परफॉर्म कर रहा था, फिर उसके अंदर प्रॉफिट टेकिंग आई, फिर हमने दूसरे सेक्टर्स के अंदर परफॉर्मेंस आती हुई देखी, सीमेंट सेक्टर, फिर उसके अंदर भी प्रॉफिट टेकिंग आई, फिर उसे वंस अगेन परफॉर्मेंस दिखाई। तो आप कह लीजिए कि मार्केट को आ, आ, मार्केट को तकरीबन सारी ही स्क्रिप्ट सपोर्ट देने की आ, कोशिश करते हुए दिखाई दे रहे थे। अब इसी को ही अगर बात करते हैं तो हम चलते हैं डेली एक्टिविटी के ऊपर टॉप कंट्रीब्यूटर्स में। तो पीपीएल को आज अपर कैप लगा, जो कि दूसरे सेशन में लगते हुए दिखाई दिया हम लोगों को। इसने 85 पॉइंट मार्केट प्लस कंट्रीब्यूट किया है। फिर पीएसईएल का स्टॉक, फिर ओजीडीसी के अंदर अच्छी हमने मूवमेंट देखी, ऑल्दो हाई साइड से थोड़ी प्रॉफिट टेकिंग आई। फिर एचबीएल के अंदर भी अच्छी परफॉर्मेंस रही है, अच्छी रिकवरी मैं कहूँगा एचबीएल के अंदर आई। फिर मारी पेट्रोलियम, एमसीबी, फिर बैंक अल हबीब। तो बैंकिंग सेक्टर टोटल आपका अच्छा मार्केट के अंदर कंट्रीब्यूट करता हुआ नज़र आया। फिर पाक टोबैको, फिर पीएसओ, पैकेजेस, पैकेजेस के अंदर अच्छी रिकवरी आई। फिर यूबीएल, के इलेक्ट्रिक, एफएफबीएल, आईएसएल और फातिमा फर्टिलाइज़र आज मार्केट को पॉजिटिवली कंट्रीब्यूट करते रहे। स्टील सेक्टर के अंदर भी हमने आज बेहतरीन परफॉर्मेंस देखी, आ, तो स्टील सेक्टर टोटल अच्छा परफॉर्म करता हुआ नज़र आया। अच्छा, मजीद अगर हम देखते हैं Kse 100 Index में तो आ, आप ये देख सकते हैं कि Kse 100 Index में आज 1.7% का गेन आया। अगर मैं आपको बैंकिंग ट्रेडेबल इंडेक्स के हाल से बात करूं तो उसके अंदर हमें 2.73% का गेन आया, मतलब कि बैंकिंग सेक्टर आज मार्केट को बीट करता हुआ नज़र आया आज के दिन। सिमिलरली ओजीटीआई पे मैं आ जाता हूँ, oil and gas tradable index पे, तो आप इसके अंदर देख सकते हैं कि उसके अंदर भी ढाई परसेंट का गेन आया, जो कि मार्केट को बीट करता हुआ नज़र आया। जहाँ पे Kse 30 और KMI 30 जो है इंडेक्स, उन्होंने मार्केट को अंडर परफॉर्म आज करते हुए दिखाई दिए। तो ऑल इन ऑल अगर देखा जाए तो मार्केट की बेहतरीन क्लोजिंग आई है, ईयर क्लोजिंग थी आज। अच्छा, ईयरली चेंज देखते हैं तो मार्केट ने इस साल नाइन परसेंट का आप कह लीजिए एक डाउनफॉल दिखाया है। तो इस साल मार्केट ने नेगेटिव नाइन परसेंट का रिटर्न इन्वेस्टर्स को दिया है।
मज़ीद अगर हम देखते हैं तो Kse ऑल के अंदर दो सौ तिरासी मिलियन का काम हुआ, जिसकी वैल्यू सेवन पॉइंट नाइन बिलियन बनती है। मज़ीद अगर हम और टॉप एक्टिव स्टॉक्स की तरफ नज़र डालते हैं तो के इलेक्ट्रिक का स्टॉक टॉप एक्टिव रहा, जिसके अंदर तकरीबन सात करोड़ का काम हुआ, बेहतरीन गेन भी इसके अंदर आया। फिर पी पी एल पर कैप पे इसके अंदर भी एक करोड़ बीस लाख के करीब का काम हुआ। फिर डब्ल्यू टी एल इसके अंदर दो पैसे की पॉजिटिविटी आई। फिर पाक इलेक्ट्रॉन के अंदर बेहतरीन रिकवरी आई। फिर आप देख सकते हैं ओ जी डी सी के अंदर भी एक करोड़ का काम हुआ। फिर P I B T L के अंदर भी एक करोड़ का काम हुआ, बेहतरीन रिकवरी आई। सिनर्जी छः पैसे पॉजिटिव रहा। फिर मैपल लीफ काफ़ी वॉलेटाइल परफॉर्म करता रहा आज। फिर वेव्स की बात की जाए तो ये भी अपर कैप के पास बंद रहा। फिर B O P bank of Punjab छः पैसे पॉजिटिव रहा। टॉप एडवांसेस के अंदर काफ़ी लिक्विड स्टॉक्स हम देख सकते हैं, जिसके अंदर वेव्स आ जाता है, फिर जे एस बैंक आ जाता है, इवन आपकी जो के इलेक्ट्रिक का स्टॉक है वो आ जाता है। जहाँ टॉप डिक्लाइन साइड पे मोस्टली सभी बेसिकली लिक्विड स्टॉक्स के अंदर ही आते हैं। मज़ीद देखते हैं डॉलर के हवाले से तो आज जो डॉलर की क्लोजिंग आई है इंटर बैंक के अंदर वो तकरीबन दो सौ छब्बीस रुपये तिरालीस पैसे के पास आई है, दो पैसे का गेन आया है आज डॉलर के अंदर। जहाँ अगर हम इंटरनेशनल मार्केट में कमोडिटीज़ को देख लेते हैं तो क्रूड ऑयल इस वक्त seventy eight dollar forty cent के पास तकरीबन नील चल रहा है, नो लॉस नो गेन के साथ। गोल्ड की बात की जाए तो एक डॉलर प्रॉफिट टेकिंग के साथ चल रहा है। जहाँ वर्ल्ड मार्केट में इंडाइसिस को देखा जाए, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज आज तकरीबन दो two ninety three points profit taking के साथ नेगेटिव बन रही। हाल अगर नास्डेक के हवाले से बात की जाए अमेरिका की मार्केट को, कल अमेरिका की मार्केट तकरीबन two point six percent gain के साथ बंद रही है। अब चलते Kse 100 इंडेक्स के टेक्निकल चार्ट पर देखते हैं टेक्निकली मार्केट के अंदर हम आगे कैसी मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अच्छा, मेरे सामने है Kse 100 इंडेक्स का वीकली चार्ट और वीकली चार्ट के अंदर हम क्लियरली देख सकते हैं कि आज जो कैंडल बनी है, मतलब वीक क्लोजिंग की कैंडल है, तो वीकली बेसिस पे अगर हम देखते हैं तो जो कैंडल स्टिक पैटर्न बन रहा है ये है हैमर। हैमर पैटर्न से काफ़ी हद तक आ, मिलता जुलता देखने को मिल रहा है। अगर आप देख सकते हैं कि आ, मैं गूगल पे अगर आपको दिखाऊं तो ये हैमर पैटर्न जो बेसिकली होता है, इसके नीचे जो होती है एक बड़ी विक होती है। विक से मुराद के प्राइस, मैं अगर आपको थोड़ा डिटेल में समझाऊं तो प्राइस ने एक लो मारा, वो काफ़ी नीचे लो मारा है। जैसे आप देख सकते हैं मार्केट ने इस वीक में जो लो लगाया है थर्टी नाइन थाउजेंड का है, लेकिन जो क्लोजिंग दी फोर्टी थाउजेंड फोर ट्वेंटी, अपने लो साइड से मोर देन फोर्टीन, तकरीबन फोर्टीन हंड्रेड पॉइंट्स के करीब अपवर्ड की तरफ क्लोजिंग दी है। मतलब नीचे एक विक छोड़ी है मार्केट ने। इन अदर वर्ड्स शेडो भी इसको कहा जाता है। तो मार्केट में बाइंग प्रेशर देखने को मिला है। तो ये एक बेसिकली हैमर पैटर्न बन जाता है और बिल्कुल मार्केट अपने टॉप साइड पे बन रही है। ये भी एक बुलिश चीज़ है कि मार्केट के अंदर हम जो पॉजिटिविटी है उसको कंटिन्यू होता हुआ देख सकते हैं। और मज़ीद ये जो कैंडल स्टिक पैटर्न है ये बिल्कुल ही आप कह लीजिए बियरिश मूवमेंट के अंदर बिल्कुल ही डाउन ट्रेंड के बॉटम पे बना है, तो इसकी रिलायबिलिटी भी मज़ीद बढ़ जाती है। इन द पास्ट भी हमने ये हैमर पैटर्न्स पहले भी बनते हुए देखे। अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप आ जाए ग्यारह अक्टूबर के वीक की क्लोजिंग पे, तो उस वीक भी मार्केट ने जो एक लो लगाया था वो तिरालीस हज़ार पे मारा था, लेकिन क्लोजिंग जो आई थी forty four thousand eighty one, अट्ठारह सौ पॉइंट ऊपर आई थी। और आप देख सकते हैं कि आने वाले जो उसके बाद जो वीक्स थे उसके अंदर मार्केट ने तीन से चार हज़ार पॉइंट मज़ीद गेन किए।
तो ऐसे तो ऐसा भी होता है अक्सर औकात कि मार्केट जो होती है वो हैमर पैटर्न को फॉलो नहीं करती, क्योंकि एक बात हमेशा याद रखिएगा, कैंडल स्टिक्स कैंडल स्टिक्स जो होती है उनकी जो आप कह लीजिए रिलायबिलिटी होती है ना, वो पूरे एनालिसिस में सिर्फ दस परसेंट होती है। मैं अगर एनालिसिस कर रहा हूँ ना तो जो कैंडल स्टिक्स की जो मैं उसको जितना कंसीडर करूँगा सिर्फ दस परसेंट तक करूँगा, क्योंकि कैंडल स्टिक्स बहुत फेल भी हो जाती है बहुत ज़्यादा। तो एक बात हमेशा याद रखें, फुली आप कभी कैंडल स्टिक्स पे रिलाई नहीं कर सकते। हाँ, कैंडल स्टिक्स के साथ अगर आप दूसरी चीज़ें मिला लें तो फिर आपकी जो आप कह लीजिए जो प्रॉफिटेबिलिटी है या जीतने का चांस है, प्रॉफिट बनाने का चांस है, तो वो इंक्रीज़ हो जाता है। तो बेहतर है कि आप दूसरी चीज़ों को भी कंसिडर करें, ना कि अकेले में कैंडल स्टिक्स को। बहरहाल डेली टाइम फ्रेम में मैं अगर आ जाता हूँ, मार्केट को देखता हूँ, तो वही मारूबोजू कैंडल बनी है जो कल के दिन बनी थी। मैंने कल की वीडियो में मारूबोजू की कैंडल का जो फॉर्मेशन है उसको काफ़ी डिटेल में कल मैंने समझाया था, तो मैं आज इसको वंस अगेन रिपीट नहीं कर रहा। लेकिन अगर इसको शॉर्ट में अभी मैं अगर बता दूँ तो मारूबोजू जो कैंडल होती है वो यही होती है कि वो बिल्कुल टॉप पर बंद रहती है, अपने हाई पे बंद रहती है, जो कि ये शो करता है कि मार्केट के अंदर जो पॉजिटिविटी है, जो बुल्स है, जो तेज़ी करने वाले हैं, उनकी तेज़ी अभी ख़त्म नहीं हुई है और तेज़ी आपकी कंटिन्यू रह सकती है। और मारूबोजू एक जैपनीज़ वर्ड है जिसका मतलब है डोमिनेंस, मतलब कि तेज़ी जो है वो डोमिनेट कर रही है इस वक्त मार्केट को। अच्छा, वीकली हिसाब से जो वॉल्यूम्स लगे आप देख सकते हैं वो भी वन ऑफ द हाईएस्ट लगे हैं, और ये आखिरी बार वॉल्यूम हम लोग को पंद्रह अगस्त वाले वीक में देखने को आ, मिले थे। वॉल्यूम वाइज बेहतरीन मार्केट के अंदर परफॉर्मेंस आई है। अब थोड़ी मार्केट को सिचुएशन को समझ लेते हैं हम डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ना, डेली डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से मार्केट के अंदर कैसी परफॉर्मेंस रहेगी। अब डेली टाइम फ्रेम में आप स्विंग ट्रेडिंग से लेकर पोजिशनल ट्रेडिंग तक ट्रेड बन सकती है। स्विंग ट्रेडिंग का मतलब ये है कि आपने आपका जो बेसिकली माइंडसेट है वो ये कि मैं हफ्ता या हफ्ते से दो तीन हफ्ते तक भी अपना जो माल है उसको होल्ड कर सकता हूँ, तब आप बेसिकली रेफ़र करते हैं एक डेली टाइम फ्रेम से। और अगर थोड़ा लंबा आप देखते हो तो पोजिशनल ट्रेड के लिए भी आप डेली टाइम फ्रेम से रेफ़र कर सकते हैं कि एक दो तीन महीने तक आपने रखा। बहरहाल अब अभी अगर हम बात करते हैं मार्केट के हवाले से, देखिए मार्केट के अंदर हमने गिरावट देखी थी। कहाँ से देखी थी? वो देखी थी तिरालीस हज़ार सौ के लेवल के पास से। कहाँ से? तिरालीस हज़ार सौ के लेवल के पास से। अगर मैं आपको यहाँ से दिखाऊँ तो मार्केट ने तिरालीस हज़ार का जब हाई लगाया उसके अगेंस्ट मार्केट ने एक लो हम लोग को लगाते हुए देखा थर्टी नाइन थाउजेंड का, जो कि एग्जैक्टली इकतालीस सौ पॉइंट के करीब बन जाता है। तो मार्केट कितने फोर्टी वन हंड्रेड पॉइंट्स हम लोगों को डिक्लाइन करती हुई दिखाई दी। अब ये जो 4100 पॉइंट्स की गिरावट है उसके अगेंस्ट ऐसे हमने कोई मेजर रिकवरी नहीं देखी। हाँ, वो शॉर्ट टर्म आपको तो माइक्रोवेव्स के अंदर तो रिकवरी देखने को मिलेगी। मान लीजिए इंट्राडे में आपने कोई एक आध रिकवरी देख ली, एक आध सेशन आपका ग्रीन हो गया, लेकिन मेजरली हमने कोई बड़ी रिकवरी नहीं देखी। अब ये जो मार्केट इकतालीस सौ पॉइंट गिरी है ना, इसके अगेंस्ट अब मार्केट हम लोगों को रिकवर करती हुई दिखाई देगी।
देखिए, इस वक्त कुछ चीज़ें हम लोगों को समझना बहुत ज़रूरी है। एक तो ये समझना चाहिए हम लोगों को कि अभी हम सिर्फ एक रिकवरी के अंदर है। अब रिकवरी जब रिकवरी में हम फिबोनाची को प्लॉट करेंगे ताकि हम एक्सपेक्टेड रिवर्सल निकालने के लिए और रेजिस्टेंस लेवल निकालने के लिए हम फिबोनाची को प्लॉट करेंगे। फिबोनाची के हवाले से भी मेरी कोशिश रहेगी एक डिटेल वीडियो लाऊं, क्योंकि ये बहुत बड़ा टॉपिक है। फिबोनाची को बड़े ही डिटेल से समझाना चाहिए। मैं दो तीन मिनट में तो नहीं समझा पाऊँगा इसको, आप सही तरीके से समझ भी नहीं पाएंगे। बहरहाल, तो अगर अभी हम फिबोनाची को देखते हैं तो इस वक्त मार्केट की अब मेजर रेजिस्टेंस आ रही है चालीस हज़ार छः सौ के लेवल के पास, जो कि डेली टाइम फ्रेम में मार्केट के लिए एक मेजर रेजिस्टेंस लेवल रहेगा। अच्छा, इधर मैं आपको एक जोन भी प्लॉट कर देता हूँ। ये जो लेवल है एक, जहाँ पे फिबोनाची आपको जो लेवल शो कर रहा है, इधर आप देख सकते हैं जो ये रेशो है अड़तीस परसेंट का रेशो, इधर आप देख सकते हैं प्रीवियसली भी मार्केट ने बहुत ज़्यादा रिएक्ट किया है। रिएक्ट करने से मैं क्या क्या मकसद है कि पहले भी मार्केट ने इसी लेवल से रेजिस्टेंस लिया अट्ठाईस जुलाई को, इसी लेवल से मार्केट ने सपोर्ट लिया बाईस तेईस सितंबर को, और वंस अगेन मार्केट अभी इसी लेवल के पास अप्रोच कर रही है, तो मार्केट को यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस आएगी। ठीक है, इस इस रेजिस्टेंस लेवल के बाद जो मार्केट का अगला रेजिस्टेंस लेवल रहेगा वो रहेगा इकतालीस हज़ार पचास से लेकर इकतालीस हज़ार सौ का, जो कि अगर मैं आपको दिखा दूं तो ये लेवल भी प्राइस एक्शन वाइज एक इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि प्रीवियसली मार्केट ने इसी लेवल के पास से सपोर्ट ली थी। तो इस रेजिस्टेंस लेवल के बाद जो आपका फाइनल रेजिस्टेंस लेवल आ जाएगा वो इकतालीस हज़ार पाँच सौ सत्तर या इकतालीस हज़ार छः सौ राउंड ऑफ कर लीजिए। ये लेवल, ये भी जो लेवल इकतालीस हज़ार छः सौ का, ये इकसठ परसेंट के रेशो होने के साथ साथ तो ये लेवल भी प्रीवियसली एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल की तरह एक्ट कर चुका है। तो रेशोज होने के साथ साथ ये प्राइस एक्शन वाइज भी एक इंपॉर्टेंट लेवल मार्केट के लिए रहेंगे। तो अभी जो अब हम डेली टाइम फ्रेम का ये मैं आपको लेवल्स बता रहा हूँ, तो अब मार्केट के पास जो इमीडिएट रेजिस्टेंस है वो चालीस हज़ार छः सौ की है। ठीक है, मैं आ चुका हूँ अब अर्ली टाइम फ्रेम में। देखिए, इधर हम लोग को कुछ चीज़ें समझना लाजमी है। एक तो ये नो डाउट इस वक्त मार्केट ने बेहतरी है और हम देख रहे हैं कि अर्ली टाइम फ्रेम में मार्केट ने आज न्यू हाई दे दिया है, जो कि स्विंग ट्रेडिंग के लिए काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें लाते हैं। अब अब हमें ये चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है कि एक चीज़ ये नहीं कि मार्केट ने अभी तक तेज़ी कर ली थर्टी नाइन थाउजेंड से, ठीक है, थर्टी नाइन थाउजेंड से फोर्टी थाउजेंड फोर ट्वेंटी तक अभी मार्केट ने चौदह सौ पॉइंट की तेज़ी की है, उसके अगेंस्ट अभी तक कोई एडजस्टमेंट नहीं आई। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इस वक्त स्टॉप लॉस को ट्रेल करते करते हम चले, क्योंकि इस चौदह सौ पॉइंट के अगेंस्ट भी हम एक अभी तक एक एडजस्टमेंट देख सकते हैं। ठीक है, प्रीवियसली बात करूं तो अब जो मंडे का सेशन होगा वो साल का, आप कह लीजिए नए साल का पहला दिन होगा, और हम अक्सर औकात यही देखते हैं कि जो साल का पहला दिन होता है वो मार्केट के लिए काफ़ी पॉजिटिव रहता है। आ, इस पिछले साल देख ले, उससे पिछले साल देखें तो साल का पहला दिन हमने यूजुअली मार्केट के अंदर पॉजिटिविटी ही देखी है।
तो हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि जो मंडे का सेशन है वो इंशाल्लाह पॉजिटिव रहेगा। लेकिन पॉजिटिव होने के साथ साथ हमने प्रॉफिट टेकिंग पे ख़ास तवज्जो देनी है। जैसे आज हमने देखा कि मार्केट इंडेक्स तो आपका अपसाइड पे जा ही रहा था, लेकिन जो आपके स्टॉक्स है उनके अंदर गिरावट भी आ रही थी और फिर नीचे से फिर बाउंस बैक भी आ रहा था, लेकिन मार्केट प्रॉफिट टेकिंग का पूरा पूरा मौका दे रही थी। मजीद अगर हम देखते तो आप देख सकते हैं आवरली टाइम फ्रेम में भी जो आर एस आई वो अब ओवरबॉट सिचुएशन में जा चुका है। अब ज़रूरी ये है कि स्टॉप लॉस जो है आपका वो ट्रेल होना लाजमी है, क्योंकि मार्केट कभी भी अपनी एक एडजस्टमेंट की तरफ जा सकती है। मैं ये नहीं कह रहा कि अपना पूरा माल बेच दे, मैं ये कह रहा हूँ ऊपर जाती है तो अगर मान लीजिए हज़ार शेयर है तो आपने पाँच सौ शेयर बेच दिए, ठीक है। फिर अगर मार्केट डिप लेती है तो आपको री एक्यूमुलेट करने का मौका मिलेगा अच्छे रेट्स पे, ठीक है। तो कल मंडे वाले दिन के लिए पहला रेजिस्टेंस में 550 से 600 है। अगर मार्केट इसके ऊपर सस्टेन करती है तो फिर मार्केट हम लोग का जो अपना आ, जो दूसरा टारगेट है वो है चालीस हज़ार आठ सौ पचास का, ये हम लोग को मार्केट अचीव करती हुई दिखाई दे सकती है। और इधर आ, हम मार्केट के अंदर ज़रूरी कि स्टॉप लॉस को ट्रेल करें और फिर मार्केट के अंदर काम करें। और इस लेवल के पास चालीस हज़ार आठ सौ पचास से इकतालीस हज़ार के पास मैं समझता हूँ आप लोगों को प्रॉफिट टेकिंग करनी चाहिए। सारे लेवल्स इंपॉर्टेंट है, हाई साइड पे मैक्सिमम प्रॉफिट टेकिंग करके काम करना चाहिए और डिप पे वंस अगेन री एक्यूमुलेट को माल किया जा सकता है। अब जो पहला स्टॉक हमारे पास है वो टी जी एल है, तारिक ग्लास। इसके हाल से बात की जाए तो देखिए मैं इसको जो चूज़ कर रहा हूँ वो है स्विंग ट्रेडिंग के लिए, ठीक है। तो इसके अंदर आप मूवमेंट ज़रूरी नहीं है एक दिन में देख सकें, दो दिन में देख सकें, लेकिन इसके लिए जैसे आपने स्विंग ट्रेडिंग के लिए लेकर रख लिया, एक हफ्ते दो हफ्ते के माइंडसेट से रखा, और तो आप एग्जिट जब ही करेंगे जब आपका टारगेट हिट हो, हिट हो जाएगा। तो देखिए तारिक ग्लास के हवाले से बात की जाए तो इसने एक रिसेंट हाई लगाया था तकरीबन 87 रुपीज़ के आसपास। 87 के बाद इसके अंदर हमने एक बड़ी गिरावट देखी है और इसके अगेंस्ट इसने एक लो लगाया 62 का फिल वक्त, ठीक है। 62 का जो इसने लो लगाया, देखिए हम देख सकते हैं आर एस आई क्लियरली आपका हाईली ओवरसोल्ड पोजीशन के अंदर डेली टाइम फ्रेम के अंदर। और फिर ये जो 87 से इसने जो गिरावट की है जो कि रफली रफली 25 रुपीज़ की बन जाती है, तो ये जो 25 रुपीज़ की गिरावट की इसके अगेंस्ट अभी तक कोई रिकवरी नहीं आई, मेजर रिकवरी कोई नहीं आई। और यहाँ पे आप रिकवरी बंद समझ लीजिए 25 रुपीज़ का इससे गिरावट की है तो इसका जो इनिशियली जो रिकवरी बनेगी भी वो होगी तकरीबन 10 से 15 रुपए की रिकवरी इसके अंदर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपने बॉटम से जो इसने लो लगाया है उधर से 10 से 15 रुपए की रिकवरी कोई बड़ी बात नहीं है इसके अंदर, इसके लिए स्पेशली। तो तारिक ग्लास इस वक्त हाईली ओवरसोल्ड पोजीशन के अंदर है और इस वक्त अगर हम बात करें इस वक्त इसके अंदर मेजर रेजिस्टेंस देख रहे हैं स्पेशली 67 और 68 के लेवल के पास। जैसे ही हम देखेंगे कि 67 68 के ऊपर ये सस्टेन करेगा, हम इसके अंदर एक मूवमेंट देख सकते हैं 72 followed by followed by 75 50 and 78 70 या 79 का लेवल राउंड फिगर के लिए आप ले सकते हैं। ये लेवल्स भी हम इसके अंदर अचीव कर सकते हैं। अगर हमारा अटमोस्ट जो लेवल है इस वक्त जो 79 का है वो अगर करंट रेट से बात करें तो ये टारगेट बन जाता है अराउंड 21 परसेंट का, जो कि बहुत ही अच्छा टारगेट है। इसके अंदर जो आपका स्टॉप लॉस रहेगा वो 62 का क्लोजिंग बेसिस के ऊपर स्टॉप लॉस रह सकता है। मैं बता दूं स्टॉप लॉस स्ट्रिक्टली आपने फॉलो करना है, बहुत ही स्ट्रिक्टली फॉलो करना है स्टॉप लॉस, ठीक है। अच्छा, अब मैं अगर आपको इसके अंदर आवरली टाइम फ्रेम के हवाले से भी बात करूं तो देख सकते हैं हम आवरली में, क्योंकि ये जो आखिरी आवरली कैंडल बनी है ये बज़ाहिर देखकर ये लगता है कि बड़ी विक है और इसके अंदर सेलिंग आई है और वॉल्यूम्स भी तकरीबन एक लाख छप्पन हज़ार के लगे आखिरी घंटे के अंदर। तो ये ऐसा ऐसा लगता है देखने से कि इसके अंदर बड़ी सेलिंग आई है, लेकिन अगर मैं आपको इसको ब्रेक डाउन करके दिखाऊं, ब्रेक डाउन मतलब वन मिनट के अंदर, तो आप एक ये चीज़ देखेंगे कि इसके अंदर बाइंग आई थी, कितने तीन रुपये के अंदर, तीन रुपये इसने इसके अंदर बाइंग आई, तकरीबन एक लाख का काम और ये सिक्सटी थ्री एटी एट से सिक्सटी सेवन तक इसका रेट गया एक लाख के वॉल्यूम के साथ। और फिर इसके अंदर एक गिरावट आई दो रुपये की, वो भी सिर्फ साढ़े सात सौ के वॉल्यूम के साथ। इसकी वजह से एक ऐसी कैंडल बन रही है। या वजह क्या है दिखाने का कि इसके अंदर बहुत बाइंग आ रही है बड़े रेट के साथ, तो ये काफ़ी अट्रैक्टिव बन जाता है और मुझे लगता है कि इसके अंदर ये कभी भी आपको एक बड़ी अच्छी रिकवरी दिखा सकता है। इसके अंदर डेफिनेटली अपनी नज़रें रखें। अच्छा, आखिरी जो स्टॉक है वो पेनी स्टॉक है और इसके अंदर क्योंकि एक पेनी स्टॉक है तो मैं आपको पहले ही बता दूँ कि आपने रिस्क और रिवॉर्ड मैनेज करके चलना है। आ, क्योंकि पेनी स्टॉक है तो आपने इसके अंदर ज़्यादा पैसा नहीं लगा देना है लालच भाई तो एक रुपये भी बढ़ा तो हम लोग का बहुत प्रॉफिट हो जाएगा, एक लाख शेयर मैं लेकर रख लेता हूँ, तो ये इसमें लालच नहीं करनी है, ज़्यादा आपने शेयर्स के साथ बाय नहीं करना है, कम क्वांटिटी बाय करनी है। और वो जो स्टॉक है वो है D S I L, D S industries limited. D S I L के हवाले से बात की जाए तो मैं इस वक्त मंथली चार्ट के अंदर हूँ, तो ये जो आप समझ लीजिए बाइंग होगी ये होगी पोजिशनल ट्रेड के हवाले से, ठीक है। पोजिशनल स्विंग टू पोजिशनल आप कह लीजिए, एटलीस्ट मैं इसको कहूँगा कि महीना आ, दो महीना इसको होल्ड करें या तीन महीने तक भी जा सकता है, लेकिन ये एक अच्छा रिटर्न दिखा सकता है। तो ये जो डी एस I L है, देखिए मैंने इसके अंदर एक आपको दिखाया है, चार्ट बनाया है इसका कि ये एक मुसलसल सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है दो रुपये बीस पैसे से ढाई रुपये। ये जो रेंज है इसके लिए हम बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेवल रहा है और हमने देखा है ये हमेशा इस लेवल के पास आता है, कुछ ना कुछ रिएक्ट करता है और बहुत ही अच्छी तरीके से इसके अंदर हम लोग को बाउंस बैक दिखता है। आप प्रीवियसली देख ले, चाहे वो अप्रैल 2013 हो, फिर चाहे वो मार्च 2015 हो, फिर चाहे वो मार्च 2016 हो, फिर चाहे वो दिसंबर 2017 हो, फिर चाहे वो अक्टूबर 2018 हो, फिर आप मई 2021 हो, इसमें आप देखेंगे तो फिनोमिनल इसके अंदर हम लोगों को ये लेवल स्ट्रांगली सपोर्ट करता हुआ दिखाई दिया। इवन जब 2019-20 का क्रैश आया था उसके अंदर हम लोग को ये लेवल ब्रेक होता हुआ दिखाई दिया था, लेकिन वो ज़्यादा टाइम नहीं रहा, मतलब मतलब कि मकसद ये कहने का कि थोड़े टाइम नीचे आया, थोड़े टाइम इसने नीचे कंसोलिडेट किया और वंस अगेन अपवर्ड की जर्नी कंटिन्यू कर दी इसने। और ये बता दूं 2019-20 का जो क्रैश था उसके और कोरोना का, और फिर 2019 का जो क्रैश था उसके अंदर मार्केट ही इतनी गिर चुकी थी कि उसमें सारे अच्छे से अच्छे आइटम भी नीचे आ गए थे।
तो इसको तो मैं एक्सक्लूड ही कर सकता हूँ क्योंकि ये कोरोना और का था। तो बहरहाल, लेकिन उस टाइम भी हम लोग को ये जो दो रुपये बीस पैसे का लेवल है वो एक स्ट्रांगली सब रेजिस्टेंस लेवल बनता हुआ दिखाई दिया। तो अभी अगर बात कर ली जाए तो वंस अगेन ये इसी लेवल के पास आया है और हमने देखा है जब भी इस लेवल के पास आते हैं बाउंस बैक दिखाता है साढ़े छः सात रुपये, जो कि like more than hundred percent का गेन है। लेकिन मैं ये थोड़ी ना कह रहा हूँ कि आप साढ़े छः सात रुपये तक ही जाए, आप इनिशियल टारगेट बना सकते हैं अपना साढ़े तीन चार रुपये का, ठीक है। फिर उसके बाद आराम अपना टारगेट बना सकते हैं पाँच चार पाँच रुपये का और फिर इन लेवल्स की तरह जा सकते हैं। लेकिन इसमें ये कि इस वक्त अच्छे लेवल्स पे कुछ हद तक कंसोलिडेट करना, कुछ हद तक जमा कर सकते हैं। फंडामेंटल्स की बात की जाए बिल्कुल भी अच्छा मतलब कि मैंने देखा जहाँ तक अर्निंग वाइज, मैंने इसको ज़्यादा डिटेल में एनालाइज नहीं किया, लेकिन अर्निंग वाइज बेहद ही बेकार है। अर्निंग इसकी कोई ख़ास नहीं है। तो अर्निंग वाइज फंडामेंटल वाइज मैं आपको सजेस्ट ही नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको सजेस्ट कर रहा हूँ तो सिर्फ टेक्निकल बेसिस पे, ठीक है। तो ये सब वजूहात है शो करने की आपके। स्टॉप लॉस अगर आप लेते हैं दो रुपये पैंतालीस पैसे पे तो स्टॉप लॉस आपने दो रुपये का रख लिया क्लोजिंग बेसिस पे, ठीक है। लेकिन ये इस वक्त एक अच्छा स्टॉक है, ओनली टेक्निकल। ये मेरी वर्किंग है, बेहतर आप अपनी वर्किंग भी कर लीजिएगा, ठीक है। तो इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं हूँ HamzaWasim, P S X analysis से।